हेलो गाइस, welcome again. आपका फिर से स्वागत है हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल के अंदर Biochemscsir. एंड अपन लोगों ने animal kingdom चैप्टर स्टार्ट कर रखा है, जिसके अंदर पांच फाइलम अपन लोगों ने देख लिया था, ठीक है। Porifera, coelenterata, ctenophore, Platyhelminthes and Aschelminthes तक अपन ने कवर कर लिया है। अब बात करते हैं annelida की। तो देखो आज अपन लोग पांच फाइलम और कवर करेंगे, ठीक है। तो नॉन कॉर्डेट के अंदर दस फाइलम होते हैं, जैसे मैंने आपको पहले दिन ही बता दिया था। तो आज जो रिमेनिंग पांच फाइलम है वो इस लेक्चर के अंदर अपन लोग कवर करते हैं, annelida के annelida से लेकर हेमिकॉर्डेट्स तक। तो स्टार्ट करते हैं एनालिड्स। सिक्स, सिक्स नंबर का जो फाइलम है वो कौन सा है, एनालिड्स। देखो एनालिड्स के अंदर खास बात क्या है, इसके अंदर एनुलस प्रेजेंट होता है। एनुलस क्या होता है, ये अपन ऐसे बोले कि the little ring, यानी कि छोटी छोटी रिंग एक स्ट्रक्चर होती है, रिंग लाइक स्ट्रक्चर होती है। यानी इनकी जो बॉडी होती है वो एक वलय के रूप में खंडित होती है, यानी कि इनके अंदर जो खंड होते हैं वो वलय के रूप में दिखाई देते हैं, इसीलिए अपन इसको क्या बोलते हैं, एनुलस बोलते हैं। क्लियर हो गया ना? ओके, इनके अंदर जो सेगमेंट होता है वो मेटामेरिक सेगमेंटेशन प्रेजेंट होता है और इनके अंदर तीनों टाइप की जर्म लेयर प्रेजेंट होती है, यानी एक्टो, मेसो एंड एंडोडर्मल। बात करें सिलोम की तो इसके अंदर सिलोमेट होता है, यानी कि इसमें बॉडी कैविटी प्रेजेंट होती है। एलिमेंट्री कैनाल की बात करें तो ये कंप्लीट होती है। फर्टिलाइजेशन इनके अंदर इंटरनल एंड एक्सटर्नल दोनों टाइप का देखा गया है। ओके, नेक्स्ट अपन बात करते हैं एक्सक्रेशन। तो इसका जो एक्सक्रेटरी ऑर्गन होता है एनालिड्स का वो इंपॉर्टेंट है और आपको याद भी रखना है। इनके अंदर एक्सक्रेटरी जो ऑर्गन होता है वो नेफ्रीडिया होता है। क्या होता है? नेफ्रीडिया। अब आपको कंफ्यूज नहीं होना, एक तो होता है नेफ्रीडिया, एक होता है नेफ्रॉन। नेफ्रॉन तो ह्यूमन बीइंग की जो किडनी होती है उनकी स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है, उसको अपन लोग नेफ्रॉन बोलते हैं। नेफ्रीडिया जो होता है वो annelida के अंदर एक्सक्रेटरी ऑर्गन होते हैं। तो दोनों में मेजर डिफरेंस है और आपको ये याद रखना है। डेवलपमेंट की बात करें इनके अंदर तो जो डेवलपमेंट होता है वो इनडायरेक्ट टाइप का डेवलपमेंट इनके अंदर होता है। अब बात करें ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम की, इसको ध्यान से देखना। तो सबसे पहले annelida के अंदर ही ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा पाया गया, क्लोज टाइप का, यानी कि इसके अंदर ब्लड वेसल जो होती है उसका कंप्लीट जाल बिछा होता है, यानी कि आर्टरी, वेन एंड कैपिलरीज इसके अंदर प्रेजेंट होता है। तो सबसे पहला फाइलम अगर पूछे कि कौन सा है जिसमें क्लोज टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम देखा गया, तो आपको याद रखना है annelida के अंदर। रिस्पिरेशन की बात करें तो ये स्किन एंड गिल्स दोनों से ये रेस्पिरेशन कर सकता है। अब खास बात क्या है annelida की, इनके अंदर एक जोड़ी यानी one pair neuron, sorry nerve ganglia present होती है। क्या प्रेजेंट होती है? नर्व गैंग्लिया प्रेजेंट होती है। अब ये जो नर्व गैंग्लिया होती है ये वेंट्रल साइड पर प्रेजेंट होती है। कहाँ होती है? वेंट्रल साइड पर प्रेजेंट होती है, जो कि नर्व कॉर्ड से जुड़ी होती है। इतना क्लियर हुआ?
नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं नेरिस की। तो नेरिस के अंदर पैरापोडिया प्रेजेंट होता है। पैरापोडिया यानी ये फुट लाइक स्ट्रक्चर होता है, पैरापोडिया इसको अपन लोग बोलते हैं, जिसका रोल क्या होता है, ये तैरने के लिए, स्विमिंग के लिए ये यूजफुल होते हैं। अगर annelida की एग्जाम्पल्स की बात करें तो तीन एग्जाम्पल एनसीईआरटी में मेंशन है जो आपको डायरेक्टली याद रखना है। पहला नेरिस, दूसरा फेरेटिमा और तीसरा हिरुडिनेरिया। वहीं अगर आप लोग नेरिस की बात करो तो ये डायोसियस होते हैं, बल्कि फेरेटिमा एंड हिरुडिनेरिया की बात करें तो ये कैसे होते हैं, मोनोसियस होते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है क्योंकि ये एनसीईआरटी में मेंशन है डायोसियस एंड मोनोसियस के बारे में, तो आपको डायरेक्टली यहाँ से याद रख लेना है। तो अपना annelida फाइलम कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं आर्थ्रोपोडा फाइलम की। देखो आर्थ्रोपोडा फाइलम की खास बात क्या है वो पहले अपन लोग बात करते हैं। पहले तो मैं आपको बता दूं, आर्थ्रोपोडा जो फाइलम होता है वो लार्जेस्ट फाइलम होता है, यानी कि अपन ने जितने भी फाइलम पढ़ने हैं उनके अंदर सबसे बड़ा फाइलम जो होता है वो कौन सा होता है, आर्थ्रोपोडा होता है। अगर अपन बात करें एनिमल्स की, यानी कि, अ, प्राणियों की बात करें तो इसके अंदर दो तिहाई, टोटल में से दो तिहाई जो एनिमल होते हैं वो आर्थ्रोपोडा के अंदर ही आते हैं। अब इसके अंदर बात करते हैं, इसके अंदर जॉइंटेड अपेंडेज, इसके अंदर जॉइंटेड अपेंडेजेस प्रेजेंट होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं, जॉइंटेड, ठीक है, यानी कि इसके जो पैर होते हैं, जो हाथ होते हैं, फुट वगैरह जो होते हैं, उनके अंदर जॉइंट प्रेजेंट होते हैं। जॉइंट अब आपको देखने के लिए मिलता है। अब बात करते हैं इनके एक्सोस्केलेटन की, तो ये काइटिनियस का बना होता है, यानी काइटिन का एक्सोस्केलेटन बना होता है। ये खास बात है इसकी, यही सिमिलर सी बात है, ये भी ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, यानी तीनों जर्म लेयर इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। एक्सक्रेटरी ऑर्गन की बात करें तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से एक्सक्रेटरी जो ऑर्गन होता है वो ग्रीन ग्लैंड हो सकता है, कॉक्जल भी होता है एंड मेलपीजियन ट्यूब्यूल भी होता है। समझ में आ गया ये, ग्रीन ग्लैंड, कॉक्जल ग्लैंड या फिर मेलपीजियन ग्लैंड, यानी कि इसके अंदर छोटी-छोटी जो क्लास डिवाइड हो रखी है उनके हिसाब से इनके अंदर एक्सक्रेटरी ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं। इतना क्लियर हुआ? ओके, नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं, ध्यान से देखना, ये भी you coelomate होता है, यानी कि इनके अंदर भी कैविटी प्रेजेंट होते हैं, ये भी बायलैटरल सिमेट्री शो करते हैं। इनके अंदर जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है वो ऑर्गन सिस्टम टाइप का होता है। Respiration very very important. Arthropoda के जो मेंबर होते हैं उनके अंदर रेस्पिरेशन गिल्स के थ्रू भी हो सकते हैं, बुक गिल्स के थ्रू, बुक लंग्स के थ्रू एंड ट्रैकियल्स के थ्रू भी रेस्पिरेशन हो सकते हैं। अब देखो मोस्ट ऑफ द गिल्स के थ्रू ही होते हैं। बात करते हैं बुक गिल्स। ये जो बुक गिल्स होता है, बुक गिल्स के थ्रू जो प्रॉन होते हैं ना, झींगा मछली जिसको अपन लोग बोलते हैं, उनके अंदर बुक गिल्स के थ्रू रेस्पिरेशन होता है। वहीं अगर बात करें बुक लंग्स की, तो बुक लंग्स के अंदर जो मकड़ी हो गया, ठीक है, मकड़ी जिसको अपन लोग क्या बोलते हैं, स्कॉर्पियन एंड स्पाइडर, तो मकड़ी और बिच्छू जो होते हैं उनके अंदर बुक लंग्स के थ्रू रेस्पिरेशन होता है। और कीटों के अंदर ट्रेकियल सिस्टम होता है, ये आपको याद रखना है किसके अंदर, इंसेक्ट यानी कि कीट के अंदर ट्रेकियल सिस्टम के थ्रू रेस्पिरेशन कंप्लीट होता है।
अब देखो एक्सक्रेटरी ऑर्गन तो अपन ने देखा, लेकिन इसके अंदर कौन सा एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करते हैं, तो आपको याद रखना मोस्ट ऑफ जो यूरिक एसिड होते हैं ये यूरिक एसिड को बॉडी से बाहर as a nitrogen waste product के फॉर्म में रिलीज करते हैं। जैसे कि मैंने बता दिया था लार्जेस्ट फाइलम जो होता है वो ऑर्थोपोडा ही होता है, जो कि आपको याद रखना है। इसके अंदर गिजार्ड प्रेजेंट होता है। अब आप सोचोगे ये गिजार्ड क्या है, देखो ये टर्म्स मैंने इसलिए लिखा क्योंकि ये डायरेक्टली आपको याद होना चाहिए। गिजार्ड कौन से फाइलम से बिलोंग करता है, कौन से फाइलम के अंदर आपको ये गिजार्ड देखने को मिलता है। एक्चुअली होता क्या है मैं आपको बताऊं। एक तो देखो इनके अंदर जो एलिमेंट्री कैनाल होती है वो कंप्लीट होती है, ठीक है, यानी माउथ से लेकर वो, अ, एनस तक कंप्लीट होती है। ओके, अब माउथ के अंदर, इनके अंदर माउथ में क्या होता है, ये फूड को ग्रीड करने के लिए यानी पीसने के लिए गिजार्ड प्रेजेंट होता है। तो गिजार्ड कहाँ पे मिलेगा, इनके अंदर माउथ के अंदर, जो कि भोजन को पीसने के लिए, ठीक है, ग्रीड करने के लिए काम करते हैं। सर्कुलेटरी, अ, ब्लड सर्कुलेशन मैंने बता दिया था, सॉरी ब्लड सर्कुलेशन कैसा ओपन है और एलिमेंट्री कैनाल जो होती है वो कंप्लीट होती है। बॉडी सेगमेंट की बात करें तो तीन पार्ट में डिवाइड होती है बॉडी सेगमेंट, कौन कौन सा, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। ये तीनों पार्ट आपको याद रखना है। ऑर्थोपोडा का जो बॉडी सेगमेंटेशन होता है वो तीन पार्ट में डिवाइड होता है, हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन। इतना क्लियर हुआ? ओके, अब ध्यान से देखना, मेनली जो ऑर्थोपोडा के मेंबर होते हैं वो ओविपेरस होते हैं, यानी कि ये अंडे देते हैं, ठीक है। ओविपेरस का मतलब, अ, अंडज, ऐसा कुछ टर्म आता है, ठीक है। Then अपन बात करते हैं संतुलन के लिए इनके अंदर स्टेटोसिस्ट प्रेजेंट होता है। स्टेटोटिस, अ, स्टेटोसिस्ट जो होता है वो स्पेशल स्ट्रक्चर होती है जो बैलेंसिंग का रोल अदा करती है, जो बैलेंसिंग के लिए ज़रूरी होती है, ठीक है। इन्हीं के अंदर एंटीना भी प्रेजेंट होते हैं माउथ के ऊपर। आई की बात करें जो कि एनसीईआरटी में दे रखा है, ऑर्थोपोडा के अंदर जो आंख होती है, आई होती है, वो सिंपल भी हो सकती है, सरल यानी कि, या फिर कंपाउंड यानी कि संयुक्त आंख भी इनके अंदर मिलती है। तो सिंपल एंड कंपाउंड दोनों टाइप की आई आपको ऑर्थोपोडा के मेंबर्स में देखने को मिलता है। इतना क्लियर हो गया ये? ओके, नेक्स्ट अपन लोग बात करते हैं इनके एग्जाम्पल्स की। तो भैया एग्जाम्पल्स तो देखो जितने याद करें उतने ही कम है, क्योंकि सबसे बड़ा फाइलम यही है, एग्जाम्पल भरे पड़े, लेकिन अपन को एनसीईआरटी वाले एग्जाम्पल सारे क्या करने हैं, याद रखने हैं। पहली बात करते हैं एपिस। एपिस जैसे आपने मधुमक्खी के बारे में सुना होगा, एपिस, ठीक है, एपिस इंडिका एपीकल्चर के लिए यूज होता है। बॉम्बिक्स मोराई जो होता है उसको रेशम कीट बोलते हैं अपन। लैसीफर लाका जो होता है उसको लाख का कीट बोलते हैं। ये सभी आपको एनसीईआरटी में देखने को मिल जाएंगे। मॉस्किटो की बात करें तो इनके अंदर Anopheles, Culex and Aedes mosquito present होता है, जो मेनली डिजीज कॉज करते हैं ह्यूमन के अंदर, ठीक है। लोकुस्टा की बात करें इसको यूथ पीड़क बोलते हैं। देखो ये डायरेक्टली आपको याद रखना है, ठीक है। लिमुलस जो होता है, लिमुलस का क्वेश्चन तो आया हुआ भी है। लिमुलस जो होता है वो उसको लिविंग फॉसिल्स बोलते हैं, जीवित जीवाश्म, यानी कि ये किंग क्रैब भी दूसरा इसका नाम है, ठीक है। अब ये एनसीईआरटी में नहीं दे रखा लेप्समा, देखो लेपिस्मा जो होता है, लेपिस्मा की खास बात क्या है, इसका अगर आपको कॉमन नेम दिए कि इसको सिल्वर फिश बोलते हैं तो आपको कंफ्यूज नहीं होना कि ये फिश है, याद रखना ये ऑर्थोपोडा का मेंबर है, ठीक है। ओके, तो ये सारे एग्जांपल्स आपको याद रखने हैं जो कि एनसीईआरटी बेस्ड है, ठीक है ना। एक एग्जांपल एक्स्ट्रा है फिर भी कोई दिक्कत नहीं, आपको आना चाहिए। Then next phylum, 8 number phylum Mollusca की बात करते हैं। देखो मोलस्का के अंदर क्या होता है, सबसे पहले मोलस्का में एनसीईआरटी में लाइन दे रही कि ये सॉफ्ट बॉडी होती है इनकी, इनकी बॉडी कैसी होती है, कोमल, यानी कि ये सॉफ्ट बॉडी स्ट्रक्चर होती है इनकी। और मोलस्का जो होता है वो सेकंड लार्जेस्ट फाइलम होता है। फर्स्ट कौन सा हो गया, ऑर्थोपोडा, और सेकंड कौन सा है, मोलस्का। देन बात करते हैं इनके अंदर कैल्सी, अ, कैल्केरियस सेल इनके अंदर प्रेजेंट होता है। कैल्केरियस सेल का मतलब क्या होता है, इनकी जो आउटर स्ट्रक्चर होती है, आउटर मोस्ट जो लेयर होती है वो कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है, टफ सेल होती है, थोड़ी सी ये कठोर सेल होती है जो इनको, अ, बचाव का काम करती है। देन बात करते हैं, ये भी ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, बायलैटरल होते हैं, ठीक है, और सिलोमेट होते हैं, यानी इनके अंदर बॉडी कैविटी प्रेजेंट होते हैं। ये पानी में भी रह सकते हैं और ज़मीन पर भी रह सकते हैं, ठीक है। तो एक्वाटिक एंड टेरेस्टेरियल भी ये होते हैं। इनके अंदर भी ऑर्गन सिस्टम टाइप का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट होता है। एलिमेंट्री कैनाल तो इनके अंदर भी कंप्लीट होता है भैया। देखो जो, अ, कॉमन चीज़ है जो अभी तक जैसे कि annelida के बाद में चलती आ रही है, तो आपको तो बस वहाँ तक याद रख लेना, बाकी तो वो कॉमन चीज़ ठेर तक चलती रहेगी, ठीक है, आगे तक ये चलती रहेगी। अच्छा, एक चीज़ और, इनके अंदर माउथ के अंदर रेडुला स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है। रेडुला क्या होता है, ये भी पीसने का काम करते हैं, ग्रेडिंग का काम करते हैं। अभी इंपॉर्टेंट है भैया, सीधी सी बात है। देखो जो मेन मेन चीज़ होती है, इनका जो की पॉइंट होता है फाइलम का, वो आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन जो आता है वो की पॉइंट से आता है। तो इनके माउथ में कौन सी स्ट्रक्चर होती है, रेडुला, जो कि ग्रेडिंग यानी पीसने का कार्य करती है। इतना क्लियर हुआ? ओके। एक्सक्रीशन की बात करें तो इनके अंदर एक्सक्रेटरी ऑर्गन जो होता है वो बोजेनस के ऑर्गन या फिर कैबर ग्लैंड अपन इनको बोलते हैं, ठीक है, कैबर ग्लैंड और बोजेनस के ऑर्गन इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। अब याद रखना इनके अंदर जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो कैसा होता है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है। एक्सेप्शन क्या है, किसको छोड़कर, सिफिलोपोडा के जो मेंबर होते हैं, ठीक है, स्क्विड, ऑक्टोपस वगैरह, उनके अंदर क्लोज टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है। इतना आपको क्लियर रखना है। मोस्ट ऑफ द मोलस्का में कैसा होता है, ओपन टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होते हैं, बट एक्सेप्ट यानी किसको छोड़कर सिफिलोपोडा क्लास के जो मेंबर होते हैं उनके अंदर क्लोज टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है। देन बात करते हैं इनके बॉडी के अंदर भी तीन, अ, पार्ट होते हैं, लाइक फर्स्ट हेड हो गया, दूसरा मस्कुलर फुट हो गया, तीसरा विसरल हम्प हो गया। तो इनकी बॉडी भी कितने पार्ट में डिवाइड रहती है, 3 पार्ट में डिवाइड रहती है। अब एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना।
विसरल हम्प और मेंटल ये दो स्ट्रक्चर होती है जिनके बीच में एक, एक कैविटी होती है, उसको क्या बोलते हैं अपन लोग, मेंटल कैविटी बोलते हैं, जहाँ पर गिल्स प्रेजेंट होता है। ये एन सी ई आर टी की लाइन है, डायरेक्टली आपको याद रखना है। ये भी कैसे होते हैं, ओविपेरस होते हैं, यानी कि ये अंडे देते हैं। क्लियर हो गया इतना, ओके। अब इनके एग्जाम्पल्स की बात करें तो पाइला हो गया, ठीक है, पिंक डाटा हो गया, सेपिया हो गया, लॉलिगो हो गया, ऑक्टोपस हो गया, एप्लीसिया हो गया, डेंटेलियम हो गया, कीटोप्लोरा हो गया। जो एन सी ई आर टी लेवल के हैं वो सारे आपको याद रखने हैं इनके एग्जाम्पल्स। और एन सी ई आर टी में देखना इनके एग्जाम्पल के साथ साथ ब्रैकेट में इनका एडिशनल नेम भी लिखा हुआ है, ठीक है, अदर नेम भी लिखा हुआ है, उस नाम से भी आपको ये आना चाहिए। तो अपना ये कंप्लीट हो गया मोलस्का फाइलम भी। नेक्स्ट बात करते हैं अपन लोग इकाइनोडर्मेट्स की। ध्यान से देखना, इकाइनोडर्मेट्स की बात करें तो इनके अंदर वाटर वेस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट होता है। ये इनका यूनिक करैक्टर हो गया। जैसे मैंने बोल रखा आपको कि हर एक फाइलम के की पॉइंट आपको याद रखने हैं। तो इकाइनोडर्मेटा की बात करें तो इनके अंदर वाटर वेस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट होता है। वही अपने देखा पोरीफेरा के अंदर वाटर कैनाल सिस्टम। तो कैनाल सिस्टम और वेस्कुलर सिस्टम में आपको कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों को आपको क्लियर याद रखना है। अब इनका वाटर वेस्कुलर सिस्टम का वर्क क्या है, कार्य क्या होता है, तो लोकोमोशन के लिए यूजफुल है, ठीक है, कैप्चरिंग फूड, भोजन को पकड़ने के लिए यूजफुल है, एंड रेस्पिरेशन के लिए भी ये यूजफुल है। इनकी बॉडी पर स्पाइनी बॉडी होती है, यानी कि कंटीले बॉडी होती है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना, ये भी इनका यूनिक करैक्टर होता है। ओके फाइन, देन बात करते हैं नॉर्मल सी चीज़, ये हंड्रेड परसेंट मेराइन होते हैं, जैसे कि टीनोफोरा थे वो भी हंड्रेड परसेंट मेराइन थे, और एक इकाइनोडर्मेटा भी कैसे हैं, हंड्रेड परसेंट मेराइन होते हैं। इनका जो एंडोस्केलेटन होता है, अंतःकंकाल जो होता है, उसके अंदर कैल्शियम कार्बोनेट का ये बना होता है, जो कि एनसीईआरटी में मेंशन है। ये भी सिमिलर ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, यानी कि तीनों जर्म लेयर प्रेजेंट होती है, एक्टो, मीजो एंड एंडो। एक चीज़ आपको बात याद रखनी है सिमेट्री की, तो इनके जो लार्वा होते हैं उनके अंदर तो बायलैटरल सिमेट्री प्रेजेंट होती है, बट अडल्ट के अंदर क्या होता है, रेडियल सिमेट्री प्रेजेंट होती है। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। देन ये भी सिलोमेट होता है और इनके अंदर भी ऑर्गन सिस्टम टाइप का बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है। एक चीज़ और आपको याद रखना है, इनके अंदर एक्सक्रेटरी सिस्टम अब्सेंट होता है। इनके अंदर एक्सक्रेटरी सिस्टम अब्सेंट होता है, मतलब कि इनके अंदर कोई ऐसा ऑर्गन है ही नहीं जिसके थ्रू ये एक्सक्रेशन कर सके। तो इनके अंदर मोस्ट ऑफ जो स्किन होती है, मोस्ट स्किन होती है, वहाँ से ये अपने एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट को बॉडी से बाहर एक्सक्रीट करते हैं। कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल इनके अंदर प्रेजेंट होती है, ठीक है, माउथ टू लेकर एनस तक। माउथ जो होता है वो वेंट्रल साइड होता है, तो ये आपको याद रखना, और एनस जो होता है वो डोर्सल साइड प्रेजेंट होता है। फर्टिलाइजेशन की बात करें तो ये एक्सटर्नल टाइप का होता है और डेवलपमेंट भी इनके अंदर कैसा है, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट प्रेजेंट होता है। एग्जाम्पल्स की बात करें जो कि इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, तो पहला जो एग्जाम्पल है वो है एस्टेरियस। एस्टेरियर को, एस्टेरियस को क्या बोलते हैं, स्टार फिश, यानी कि हिंदी में तारा मीन या तारा मछली बोलते हैं।
सेकेंड एग्जाम्पल की बात करते हैं एकाइनस। सेकेंड एग्जाम्पल क्या है? एकाइनस। इसको अपन लोग क्या बोलते हैं? सी अर्चिन बोलते हैं या समुद्री अर्चिन भी अपन इसको बोलते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है एंटीडोन। एंटीडोन को बोलते हैं सी लिली, समुद्री लिली बोलते हैं अपन इसको। नेक्स्ट एग्जाम्पल आपको याद रखना ऑफियोरा। ऑफियोरा को अपन क्या बोलते हैं? ब्रिटल स्टार यानी भंगुर तारा बोलते हैं। और नेक्स्ट एग्जाम्पल है कुकुमेरिया। कुकुमेरिया यानी कि इसको समुद्री करकंट ऐसा कुछ टर्म है अजीब सा, ठीक है। तो एनसीईआरटी से आपको ये सारे एग्जाम्पल याद रखने हैं जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Then ten, अ, टेंथ फाइलम की बात करते हैं जिसका नाम है हेमिकॉर्डेटा। ध्यान से देखना, हेमिकॉर्डेट्स की बात करें तो ये भी हंड्रेड परसेंट मेराइन होते हैं। अब तीन फाइलम हो गए हंड्रेड परसेंट मेराइन होने वाले। पहला टिनोफोरा, दूसरा अभी इसके पहले वाला नाइन्थ वाला फाइलम जो कि था इकाइनोडर्मेटा, और अब है हेमिकॉर्डेटा। ये भी एक्सक्लूसिव मेराइन होते हैं। ये वॉर्म लाइक बॉडी होती है, इनकी जो बॉडी स्ट्रक्चर होती है वो कैसी होती है? कृमि रूपी यानी वॉर्म लाइक इनकी बॉडी होती है। ये भी बायलेटरल सिमेट्री शो करते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, body organisation organ system type का होता है, इनके अंदर भी कैविटी होती है, इसका मतलब ये सिलोमेट होते हैं। ओके, इनकी जो बॉडी होती है वो सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, जैसे कि आप डायग्राम में देखोगे आपका फोर पॉइंट वन फाइव का जो डायग्राम दे रखा है बेलेनोग्लॉसस का, डायरेक्टली आप उसको देखो वो जो बॉडी होती है उनकी सिलेंड्रिकल आपको शो होती है। इनके तीन पार्ट होते हैं, कौन कौन से? एक तो प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक, तीन पार्ट होते हैं इनके अंदर। खास बात क्या है, इनके अंदर ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो अभी तक जो क्लोज टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम था वो किसमें मिला था? एनालिड्स के अंदर। Then बात करते हैं एलिमेंट्री कैनाल जो होती है वो इनके अंदर कंप्लीट होती है। इनका जो डेवलपमेंट है वो इनडायरेक्ट यानी कि, अ, अप्रत्यक्ष टाइप का होता है। इनमें जो लार्वा स्टेज होती है उसको अपन लोग बोलते हैं टॉर्नेरिया। क्या बोलते हैं उसको अपन लोग? टॉर्नेरिया। अब एक खास बात और है, देखो इनको कॉर्डेटा में नहीं रखा गया। हेमी कॉर्डेट से क्या होता है? हेमी मीन्स होता है हाफ, यानी कुछ कुछ करैक्टर होते हैं जो कॉर्डेट से इसे कॉरिलेट करते हैं बट कंप्लीटली नहीं करते। देखो इसके अंदर नोटोकॉर्ड जैसी एक स्ट्रक्चर होती है, लेकिन नोटोकॉर्ड नहीं होती, इसीलिए ये कॉर्डेटा में नहीं है, ठीक है ना। तो इसके अंदर क्या हो गया, ये आपको याद रखना है। तो इनके अंदर नोटोकॉर्ड जैसे स्ट्रक्चर होती है उसको अपन क्या बोलते हैं? स्टेमोकॉर्ड। क्या बोलते हैं उसको अपन लोग? स्टेमोकॉर्ड। ये भी कैसे होती है? हॉलो होती है, ठीक है, खोखली होती है, जो कहाँ प्रेजेंट होती है? कॉलर रीजन, कॉलर रीजन के पास। कॉलर रीजन बोल दो या प्रोबोसिस जो पार्ट होता है उसका एंड पार्ट जहाँ से कॉलर रीजन स्टार्ट होता है वहाँ पर ये स्टोमोकॉर्ड प्रेजेंट होती है। तो ये आपको याद रखना है। Same as notochord but not notochord, but ये क्या है? नोटोकॉर्ड नहीं है, उसके जैसा है। एग्जाम्पल्स की बात करें तो आपके एनसीईआरटी में एक एग्जाम्पल्स, अ, एक का डायग्राम भी दे रखा है बेलेनोग्लॉसस का, जो आपको डायरेक्टली याद रखना है। डायग्राम तो देखो सभी आपको याद रखने हैं। पहला एग्जाम्पल बात करते हैं उसका नाम है बेलेनोग्लॉसस, ठीक है। और सेकंड एग्जाम्पल की बात करें उसका नाम है सेकोग्लॉसस। तो ये दोनों एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं जो कि किसके हैं? हेमिकॉर्डेट्स के।
तो ये अपने 10 फाइलम कंप्लीट हुए थे, जिनके शॉर्ट नोट्स आपको, अ, Telegram चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। जैसे वीडियो अपलोड होगा उसके 5 मिनट बाद वहाँ पर पीडीएफ के फॉर्म में ये नोट्स अपलोड हो जाएंगे। इतना क्लियर हो गया? ओके, तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जो भी, अ, जिसको बेनिफिट मिल रहा है अच्छे से, जिसको ये जो नोट्स है वो एकदम यूज़फुल लग रहे हैं, जिसकी, जिनकी जो स्टडी है वो थोड़ी फास्ट हो गई है नोट्स के कारण, तो एक बार तो जो भी आप वीडियो देखो ना तो प्लीज़ चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को आप लाइक ज़रूर करना अगर आपको अच्छा लगे तो। इतना क्लियर हो गया? तो नेक्स्ट अपन लोग बात करेंगे कॉर्डेट्स की। तो तब तक के लिए thank you so much, have a good day और अपना ख्याल रखना। Bye bye, take care.